Internal audit, internal audit हमने पहले समझ लिया था। Internal audit का मतलब क्या होता है? ऑर्गेनाइजेशन में रह के ऑर्गेनाइजेशन का ऑडिट, वो चाहे किसी एक डिपार्टमेंट का हो, एक प्रोसेस का हो, वो डिपेंड करता है कि मैनेजमेंट किस चीज़ का ऑडिट करवा रहा है। ठीक है, इसको एक बार और समझ लेते हैं <coughs> अच्छे से, तीसरी बार समझा रहा हूँ मैं ये जानबूझ के, ताकि आप कभी गलती ना करो। ये मान लो एबीसी लिमिटेड है, यहाँ है परचेज डिपार्टमेंट, यहाँ है सेल्स डिपार्टमेंट, यहाँ है एचआर, यहाँ है आईटी डिपार्टमेंट। ठीक है, <clears throat> internal audit, अब इसके मान लो है आठ डायरेक्टर हैं, डायरेक्टर बोल लो यार आप, मैनेजर बोल लो समझने के लिए अभी। अब इन अब हो क्या रहा है इस साल ना हमारा ना खर्चा बहुत ज़्यादा जा रहा है, हम ज़्यादा परचेस कर रहे हैं, सेल्स कम हो रही है, तो हमें इसमें दिक्कत लग रही है। तो हमने बोला इनमें से, या इनमें से बोल दिया, चाहे बाहर से बंदा बुला लिया, बाहर से सीए हायर कर लिया, कुछ भी कर सकते हो। अपनी कंपनी में से भी कोई सीनियर बंदे को बोल सकते हो, या फिर बाहर से भी कोई बंदा हायर कर सकते हो सीए। इसमें से एक को बोल दिया मान लीजिए अभी के लिए कि तो परचेज को ढंग से चेक कर, इसका परचेज का internal audit कर, परचेज डिपार्टमेंट में क्या क्या काम कैसा कैसा हो रहा है वो चेक कर। ठीक है, तो इस प्रोसेस को बोलेंगे हम internal audit. और इसने चेक करके बताया कि सर यहाँ पे ना एक ऐसा बंदा है जो फ्रॉड कर रहा है, सौ का माल दो सौ में मंगाता है। ठीक है, तो जो कंपनी के अंदर की चीज़ें हैं, उसका प्रोसेस है, वो चाहे प्रोसेस फाइनेंस पैसे से रिलेटेड हो, चाहे प्रोसेस हो काम का। मान लो जूते बनने का चार प्रोसेस होते हैं, sol आता है, पेस्टिंग होती है उसकी, फीते लगते हैं, ठीक है, उसका उसका डब्बा में पैकिंग होती है। चार स्टेपों में मान लो जूता बनता है। तो इस स्टेप में कुछ गड़बड़ियाँ तो नहीं है, एक प्रोसेस का भी internal audit होता है। <coughs> देखो होता क्या है, बड़ी बड़ी कंपनियों में ना एक पूरा सेटअप बिठाया जाता है, internal audit की भी एक टीम होती है। जैसे ये सारा है ना, ये डिपार्टमेंट है, purchase, sales, HR, IT, ऐसे एक internal audit का एक प्रॉपर डिपार्टमेंट होता है बड़ी बड़ी कंपनियों में। जनरली इसमें सीए ही रखते हैं, बट ज़रूरी नहीं है, अलग से हायर करते हैं सीए, अलग से कंपनी में एम्प्लॉय बिठाए जाते हैं। और उसका काम क्या होता है, रेगुलर बेसिस पे वो हर डिपार्टमेंट की चीज़ें चेक करता है। क्या करता है, मान लो एचआर को चेक करना है उसको, तो ये क्या करेगा, एचआर से ना उस महीने का डेटा मंगा लेगा, जो जो एचआर करता है।
ठीक है, एक दो महीने का डेटा मंगा लेगा, फिर उन्हें महीनों में से या फिर पिछले साल के डेटा से ना वो चेक करेगा कि इस बार कैसा काम किया, पिछली बार कैसा काम किया था, ये काम करना चाहिए था कि नहीं करना चाहिए था, इसमें गलतियाँ हैं कि नहीं है। तो एक पूरा ऑडिट डिपार्टमेंट भी बिठाया जा सकता है डेली बेसिस पे जो चीज़ें चेक करे। कभी वो एचआर को चेक करेगा, कभी किसी टीम को चेक करेगा, या फिर सारे टीम को एक साथ हर महीने एक लिस्ट भेजेगा। होता क्या है, एक लिस्ट होती है इनके पास, एक्सेल, एक्सेल की फाइल्स होती हैं, उसमें ही हम ये डाटा मंगाते हैं हर डिपार्टमेंट से, ठीक है। उस डेटा पे चेक करते हैं कि हाँ इसमें कुछ गड़बड़ी है कि नहीं है। ये तो हो गया प्रैक्टिकल एस्पेक्ट। देखो पढ़ के देखते हैं अब इसको हम। मेन तो ये भी है ना दोस्त, आपको मैं ये क्यों मार्किंग करा रहा हूँ, पढ़ा के छोड़वा सकता हूँ। जैसे बहुत टीचर क्या करते हैं, कॉन्सेप्ट बता देंगे और छोड़ देंगे। मैं यहाँ पे इसलिए मार्किंग करवा देता हूँ ताकि वो पॉइंट्स आपको याद रहें और आप पेपर में लिख पाएँ, क्योंकि ऑडिट ऐसा सब्जेक्ट है <clears throat> कि समझ में तो आसानी से आ जाता है, लेकिन जैसे ही आप लिखने बैठोगे वहाँ आप फंस जाओगे, वहाँ आप दो लाइन से ज़्यादा नहीं लिख पाओगे। अगर आपको कुछ छोटे-छोटे पॉइंट्स, छोटे-छोटे कीवर्ड्स याद रहेंगे, ध्यान में रहेंगे, तो आप बड़ा कर सकते हो उस आंसर को। <coughs> और रियलिटी आप भी जानते हो कि du के जो पेपर होते हैं वहाँ पे अगर आप दो लाइन में लिखोगे, ठीक है, चाहे वो आपने सही लिखा हो, तो वो आपको नंबर नहीं देगा। आपको एक पेज अगर भरना है तो एक पेज भरना है। आपको सात आठ नंबर का क्वेश्चन है, आपको तीन पेज भरने हैं तो दोस्त तीन पेज भरने हैं। उससे कम करोगे तो आपके नंबर कटने के बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं। ये रियलिटी है, <coughs> आपने बहुत लोगों से सुना होगा और ये सच भी है, ये बहुत हद तक सच है। तो इसीलिए मैं बार-बार जो मार्किंग करा रहा हूँ ना, वो इसीलिए करा रहा हूँ आपके फ़ायदे के लिए। कल को जब आप रिवाइज़ करोगे ना और उस वर्ड को निशान लगा के रखोगे, <coughs> चाहे अपनी बुक में <coughs> चाहे मेरे इस पीडीएफ से, आपको लिखने में, पेपर में जब आप लिखोगे ना तो आप लिखते चले जाओगे, आपका आंसर बड़ा आ जाएगा, जिसकी वजह से आपको नंबर एक्स्ट्रा मिलेंगे और आपकी परसेंटेज इंक्रीज होगी। ठीक है, now scope and objective, सीधी सी बात है, internal audit is one of the component of internal control. Internal control का एक इंटरनल चेक भी एक हिस्सा है और internal audit भी एक हिस्सा है। ठीक है, सारी चीज़ें सुचारू रूप से चले तो इंटरनल चेक लगाए जाते हैं, सारी चीज़ें सुचारू रूप से चले तो internal audit भी करवाया जाता है। ये दोनों internal control के अंदर आते हैं। ठीक है दोस्त, <clears throat> तो इससे क्या फ़ायदा होगा आपका, हमारा internal control system सही से बना रहेगा। ऑडिट, सब चीज़ें ऑडिट करेंगे तो internal control system हमारा सही रहेगा, जो पॉलिसीज़ बनाई हैं वो सुचारू रूप से चलेंगी। सेकंड, Custodian of safeguard of asset, जो जिसके पास एसेट है, ठीक है, और जो उसकी एंट्री कर रहा है, ठीक है, वो एसेट का सेफ गार्ड मेंटेन रहेगा। आप टाइम टाइम पर चीज़ें चेक करोगे तो जो बैलेंस शीट के आइटम है वहाँ पे गलतियाँ नहीं होंगी, ठीक है। थर्ड है compliance with plans, policy and procedure. अगर आप सब कुछ चेक करते रहोगे तो सब सारे जो प्लानिंग है वो सुचारू रूप से चलेंगे, तरीके से चलेंगे, उसमें कोई गड़बड़ी नहीं होगी। To review the relevance of reliability of information, ये आप नहीं भी करोगे तो भी चलेगा, वैसे पॉइंट बहुत ईजी है, लेकिन ये आपको याद नहीं रहेगा पेपर में। सिंपल सी बात है, जो भी भरोसे वाले चीज़, सारी चीज़ों पे ना भरोसा आ जाएगा, जो भी इन्फॉर्मेशन मैंने रिकॉर्ड कर रखी है। आपने internal audit करा लिया, एक बंदे ने चेक कर दिया बिजनेस में क्या क्या काम चल रहा है, तो भरोसा बढ़ जाएगा ना काम पे ऑटोमेटिकली। बस वही देख रखा है। ये आप बहुत जगह लिख भी सकते हो, चलो याद कर लेना, कर सकते हो तो बहुत जगह लिख सकते हो। लास्ट है review the utilization of resources, एक छठा पॉइंट यहाँ दे दिया, review the accomplishment of goals and objective. इससे ये पता चलता रहेगा कि कितना काम कितनी हद तक सही हुआ। यूटिलाइजेशन ऑफ रिसोर्सेज, यानी मान लो <coughs> आप एक दिन में सौ जूते बनाते हो, जूते की कंपनी का एग्जांपल कल से ले रहे हैं हम, एक दिन में सौ जूते बनाते हो, लेकिन हो क्या रहा है, चार महीने से आप एक, एक दिन में अस्सी जूते बना रहे हो। क्यों बना, क्यों बना रहे हो जी? एक छोटी सी मशीन ख़राब हो गई थी, अगर वो मशीन सही होती, internal audit हो गया होता, पता चल जाता कि वो मशीन में ना ये वाला नट ख़राब है, कुछ ख़राब है, तो आप उसे सही करवा देते और दोबारा से आपका काम, जो आपका रिसोर्सेज हैं, यानी उस मशीन से सौ जूते बने थे तो सौ जूते ही बनेंगे, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट, अब difference between internal and statutory audit. यार ये सिंपल है, बहुत सिंपल है और बहुत इंपॉर्टेंट है, इसमें स्टार मार्क कर लो। <clears throat> Internal audit क्या होता है? वो एक्यूरेसी ऑफ इंफॉर्मेशन देखता है बिजनेस की पॉलिसीज़ की, जो भी कंपनी में रूल्स एंड रेगुलेशन बने हैं उसकी। स्टैच्यूटरी ऑडिट का क्या होता है? वो ओपिनियन देता है, पहले जो पहले क्लास में हमने पढ़ा था, वो ओपिनियन देता है कि सब कुछ ट्रू एंड फेयर है या नहीं पूरी कंपनी का। स्कोप, स्कोप कौन डिसाइड करता है internal audit का? जो मैनेजमेंट होता है, जो कंपनी के लोग होते हैं, वही डिसाइड करते हैं कि क्या चीज़ चेक करनी है, ठीक है। और इसका स्कोप, स्टैच्यूटरी ऑडिट का स्कोप कौन डिफाइन, डिफाइन करता है? लॉ। जैसे कंपनी लॉ में करते थे ना हम, बहुत सारे हमने ऑडिट पढ़े थे ना, कंपनी लॉ के अकॉर्डिंग, कंपनी एक्ट या फिर इनकम टैक्स एक्ट किस एक्ट के हिसाब से हम ऑडिट कर रहे हैं वो एक्ट डिफाइन करेगा यहाँ पे, ठीक है। नेचर, internal audit, ये कोई लीगल रिक्वायरमेंट नहीं है, किसी ने कहा नहीं है, किसी एक्ट में, किसी धारा में, किसी प्रोविजन में नहीं लिखा हुआ internal audit करवाने के लिए, लेकिन इसमें लिखा हुआ है, कंपनीज एक्ट में लिखा हुआ है, सेक्शन दिया गया है, इसके ऊपर पूरा बताया गया कि यहाँ पे ऑडिट करना है, यहाँ पे ऑडिट करना है। इनकम टैक्स एक्ट में लिखा हुआ है, कंपनीज एक्ट में लिखा हुआ है, ऑडिट करवाना कंपलसरी है, यानी किसी ना किसी लॉ में लिखा हुआ है। क्वालिफिकेशन, इसके लिए देखो ये रहा मेरा मेन पॉइंट, नो, कोई नीड नहीं है किसी क्वालिफिकेशन की, यानी सीए होना ज़रूरी नहीं है, यहाँ सीए होना ज़रूरी नहीं है। यहाँ पे है कि एक प्रैक्टिसिंग सीए होना चाहिए, एक सीए हो वो प्रैक्टिस कर रहा हो, कहीं पे जॉब ना कर रहा हो, खुद की फर्म खोल के अपना ऑफिस खोल के काम कर रहा हो, उसे बोलते हैं practising CA. Appointment and removal, CA को ऑडिटर को अपॉइंट करना यहाँ पे मैनेजर करेगा, इसमें क्या कौन करता है, इसमें करते हैं शेयर होल्डर, ठीक है। इतना याद रखो, इस पे हम आगे अगली कुछ क्लास लेंगे तो ये पॉइंट और अच्छे से आपको समझ में आ जाएगा। कहने का मतलब लॉ में दिया हुआ है कंपनी एक्ट में कि कौन अपॉइंट करेगा, बाहर से सीए को लाके कौन करेगा, एम्प्लॉय करेगा, मैनेजर करेंगे, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर करेगा, कौन करेगा, तो शेयर होल्डर करेंगे, ये लिखा हुआ है। यहाँ पे तो मैनेजमेंट करवा रहा है ऑडिट, अपने ही घर में खुद ही ऑडिट करवा रहा है, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर है, मैनेजर करा रहे हैं ऑडिट। रेमुनरेशन, जो ऑडिट करा रहा है वही रेमुनरेशन भी डिसाइड करेगा। यहाँ पे शेयर होल्डर ने ऑडिट करवाया तो शेयर होल्डर रेमुनरेशन यानी ऑडिटर की फीस कितनी होगी वो कौन डिसाइड करेगा। रिपोर्ट, रिपोर्टिंग क्या होती है कि internal audit में रिपोर्ट कौन करता है, किसको करनी होती है भाई, ये तीनों पॉइंट ध्यान रखना, अपॉइंटमेंट, रिमूवल, अपॉइंटमेंट और सैलरी यानी रेमुनरेशन कितना होगा, और रिपोर्ट, ये तीनों जिसने अपॉइंट किया है वही डिसाइड करेगा, यानी रिपोर्ट भी मैनेजमेंट को होगी, यहाँ पे रिपोर्ट शेयर होल्डर को होगी। तो ये तीनों पॉइंट ना, तीनों पॉइंट एक साथ आपके हो जाएंगे, यानी अपॉइंटमेंट, रेमुनरेशन यानी कि सीईओ को इतना पैसा देना है, फीस, मनी, वो कौन डिसाइड करेगा, जिसने उसे अपॉइंट किया है। इस केस में मैनेजर ने अपॉइंट किया था तो ये करेंगे, इस केस में शेयर होल्डर ने अपॉइंट किया था तो ये डिसाइड करेंगे, ठीक है। I hope it is clear.